Welcome everyone. आज हम लोग क्लास फोर्थ computer के LESSON 5, जिसका नाम लोगो सेकंड है, उसके EXERCISE के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है इसमें, what is the use of H T command. H T command का मतलब होता है हाइड टर्टल, ठीक है। This command hides the turtle, और इसे यूज किससे करते हैं, एच टी लिखकर। इस कमांड को अगर आप यूज करेंगे लोगों में तो क्या होगा, जो टर्टल है वो हाइड हो जाएगा। यहाँ ध्यान दीजिए, ये मैंने लोगो सॉफ्टवेयर ओपन कर रखा है और इसमें जो कमांड विंडो है इसमें देखिए, जब मैं पहले तो सीधे ऐसे दिखा देते हैं टर्टल चल रहा है या नहीं, एफ डी हंड्रेड, तो देखिए फॉरवर्ड किया हमने तो टर्टल आगे बढ़ रहा है। यहाँ टर्टल जैसा शेप ना होके ट्रायंगल जैसा है, अलग-अलग सॉफ्टवेयर का अलग-अलग शेप होता है। अब देखिए एच टी कमांड जब हम करेंगे तो एच टी कमांड का मतलब होता है हाइड टर्टल। अब एच टी कमांड हमने किया और एंटर बटन प्रेस कर दिया। अब देखिए टर्टल गायब हो गया, जो ट्रायंगल यहाँ पर था वो गायब हो गया। तो एच टी कमांड का यही काम है, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the use of S T command. S T command का क्या काम है? तो एस टी कमांड का फुल फॉर्म होता है शो टर्टल, ठीक है। This command makes the turtle reappear on the screen. इस कमांड को अगर हम यूज करेंगे तो जो टर्टल अभी गायब हो गया था वो फिर से दिखाई देने लगेगा। अब देखिए एच टी कमांड करने से टर्टल हाइड हो गया था। अगर हम यहाँ एस टी कमांड टाइप करें, एस टी, तो एस टी कमांड करके इंटर बटन प्रेस किए, देखिए अब टर्टल आ गया, ये ट्रायंगल आ गया। अब हम अपना काम आसानी से कर सकते हैं। तो काम सारा करता टर्टल, बस एच टी कमांड से क्या हुआ, टर्टल हाइड हो गया था और एस टी कमांड से टर्टल वापस आ गया, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the use of P U command. P U command का क्या यूज है? This command lifts the pen up. जब पी यू कमांड हम इंटर करते हैं तो क्या होता है कि कम, जो टर्टल है उसका पेन अप हो जाता है, ऊपर हो जाता है। This will command will move the turtle but will not draw anything on the screen. Turtle move तो करेगा लेकिन कुछ भी स्क्रीन पर बनेगा नहीं। चलिए करके देखते हैं। ये देखिए मैं पी यू कमांड यहाँ इंटर करने जा रहा हूँ, पी यू कमांड, और उसके बाद देखिए, अब देखिए पी यू कमांड इंटर करने के बाद जब मैंने एंटर बटन प्रेस किया ये देखिए एंटर बटन, तो अब पेन अप हो चुका है। टर्टल तो छिपेगा नहीं, लेकिन इसका पेन अप हो गया है। अब यहाँ देखिए, जब हमने पी यू कमांड कर दिया पेन अप, अब अगर मैं फॉरवर्ड कमांड लिखता हूँ फॉरवर्ड हंड्रेड, तो देखिए टर्टल आगे तो बढ़ेगा लेकिन कुछ भी ड्रा नहीं किया। देख रहे हैं यहाँ देखिए टर्टल यहाँ से यहाँ चला गया लेकिन कुछ भी ड्रा नहीं किया। तो ये पेन अप कमांड का काम है, ठीक है। टर्टल का पेन ऊपर उठ गया जिससे वो अब ड्रा नहीं कर रहा। अब next question, next question is what is PD यानी pen down command. Pen down command का क्या काम है? तो PD command puts the pen down and allow the turtle to draw again. अब पीडी कमांड से फ़ायदा ये है कि जब हम इस कमांड को यूज करेंगे तो अब टर्टल की पेन फिर से नीचे हो जाएगी और वो ड्रा करने लगेगा। चलिए इसे करके देखते हैं। ये मैंने आर टी नाइन्टी डिग्री इंटर करके टर्टल के फेस को घुमा दिया, ठीक। अब देखिए, अब हमें पेन डाउन कमांड यूज करना है तो P D, P D command लिखकर एंटर बटन दबा दिया। अब जो पेन है टर्टल की वो नीचे हो गई है। अब अगर हम फॉरवर्ड का ऑप्शन लिखते हैं या बी के लिख देते हैं बैक के लिए, बी के हंड्रेड, तो अब देखिए एंटर बटन करने पर देखना टर्टल ड्रा करना शुरू कर दिया, क्योंकि अब हमने पेन डाउन कर दिया है। इस तरह से आप कई कमांड सीख चुके हैं आज। एच टी हाइड टर्टल जिससे टर्टल छिप जाता है, एस टी शो टर्टल जिससे फिर से दिखाई देने लगता है। फिर उसके बाद आपने पेन अप कमांड सीखा जिसमें टर्टल का पेन ऊपर हो जाता है और ड्रा करना बंद कर देता है। और फिर है P D pen down command जिसमें टर्टल का पेन फिर से डाउन हो जाता है और वो फिर से ड्रा करने लगता है। अब और इससे ज़्यादा टर्टल को आगे बढ़ा देते हैं, एफ डी, एफ डी और इस बार टू हंड्रेड कर देते हैं। तो ये देखिए आगे की ओर बढ़ गया, ठीक। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि आपको kanakclasses पर क्लास फोर्थ के maths के वीडियो, एनएस के वीडियो, science के वीडियो भी मिल जाएंगे। जब आप यूट्यूब में जाकर kanakclasses सर्च करते हैं और kanakclasses चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट क्लिक करते हैं तो आपको वहाँ पर ये सारे वीडियोज naitikshiksha के, science के और मैथ के मिल जाएंगे, आप वहाँ से देख सकते हैं।
चलिए next question, what is PE command. ये क्वेश्चन है पीई कमांड क्या होता है। तो पीई कमांड का मतलब है pen eraser command, does the work of an eraser. PE का फुल फॉर्म है पेन इरेजर। इसका काम क्या है, इरेज करना। जितने दूर आप इरेज करना चाहते हैं तो पीई कमांड यूज कर दीजिए, उतने दूर का जो है इरेज हो जाएगा। चलिए इसे प्रैक्टिकली करके देखते हैं। तो पीई कमांड, अ, यूज करने से पहले हम इसे बैक कर लेते हैं, बी के फिफ्टी और एंटर कर दिए। अब देखिए बैक होने पर रुक जाइए, इसे टर्न करते हैं, अच्छा अम, कर लेते हैं L R T ninety degree, turtle का फेस घूम गया। और उसके बाद हम कर लेते हैं कुछ आगे बढ़ा लेते हैं, एफ डी हंड्रेड, टर्टल आगे बढ़ गया। अब देखिए यहाँ जो है ये देखिए पेन इरेजर कमांड को जब हमने एंटर कर दिया तो अब इस एज ए इरेजर ये काम करेगा। अब जैसे मैं अब जो लाइन ड्रा है तो बैक, बैक ही करना पड़ेगा, बी के, अ, ले लेते हैं मान लीजिए फिफ्टी। अब बी के फिफ्टी करके एंटर किए तो ये देखिए पीछे उतना डिलीट करते जा रहा है। और अगर ये पीई कमांड नहीं रहता तो क्या करते, एक मिनट, जैसे पूरा डिलीट करने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, सीटी कमांड, कमांड विंडो को। अब देखिए क्या होगा, एफ डी हंड्रेड। अब देखिए एफ डी हंड्रेड किए तो इतना आगे बढ़ा। अब आगे बढ़ने के बाद पहले तो इसका पीई कमांड जब हम यूज कर रहे हैं यहाँ, तो ये जितना हम यूज मतलब एज ए इरेजर इसे यूज करना चाहते हैं, मान लीजिए पीई कमांड पहले कर दीजिए इंटर, और उसके बाद इसे मैं चाहता हूँ कि भाई इरेज हो जाए बी के थर्टी, तो ये देखिए थोड़ा सा इरेज कर दिया। अपनी ज़रूरत के अनुसार पीई कमांड यूज करके हम इरेज कर सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए व्हाट इज रिपीट कमांड। तो रिपीट कमांड क्या है, it is use to repeat the commands specified number of times. तो इसे क्या करना है प्रैक्टिकली करके देखते हैं हम कैसे कमांड को रिपीट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ रिपीट कमांड यूज करके दिखाता हूँ, पहले एंटर कर लेते हैं। आपको ध्यान होगा रिपीट कमांड यूज करते समय कितने राउंड आप रिपीट कराना चाहते हैं यही कमांड वो नंबर लिखते हैं और ये बिग ब्रैकेट के अंदर वो कमांड लिखते हैं। तो मैंने फॉरवर्ड हंड्रेड और राइट नाइन्टी कर दिया है, ठीक है। अब इसको इंटर करके देखते हैं, देखिए टर्टल कैसे काम करता है। ये देखिए रिपीट कर दिया, तुरंत एक स्क्वायर बना दिया।
ये देखिए मैंने एक नया रिपीट कमांड दिया है। अब एंटर बटन दबाते हैं तो देखिए इस कमांड के हिसाब से फिगर बन गया, देख रहे हैं? तो रिपीट कमांड होता है, इस तरह से यूज होता है। तो आप भी लैब में इसे इस तरह से तरह तरह के ड्राइंग बना सकते हैं रिपीट कमांड करके। यहाँ देखिए फिल इन द ब्लैंक है, H T command hides the turtle, S T command show the turtle, P U command lift the pen up, P D command put the pen down, pen eraser जिसे पी ई कमांड कहते हैं इरेज करने का काम करता है, और repeat command use to repeat the command, ये रिपीट करने के लिए यूज होता है। आई होप कि वीडियो अच्छा लगा होगा आपको। अगर समझ में आया, अच्छा लगा तो अपने दोस्तों साथियों को शेयर कीजिए, और अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके लाइक करें।